हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम लोग Grow app के थ्रू SIP kaise kare. तो इसके लिए सबसे पहले हम Grow app को ओपन करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे Grow app को ओपन किया, यहाँ पर हम पासवर्ड डाल के इसको सबसे पहले ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे दो सेक्शंस हैं। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ अपना आईडी। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस आईडी के साथ हमने लॉगिन किया है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि डैशबोर्ड पे हमने कुछ इन्वेस्टमेंट वगैरह भी कर रखे हैं। तो यहाँ पर उसका डेट्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दो सेक्शन है। पहला सेक्शन स्टॉक्स का है, आपको स्टॉक्स के सेक्शन पे क्लिक नहीं करना है, आपको चलना है Mutual fund के सेक्शन पे। Mutual fund के सेक्शन पर हम यहाँ पे आते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपको करना है क्लिक एक्सप्लोर पे। एक्सप्लोर पे हमने क्लिक किया। यहाँ पर जो SIP में हम इन्वेस्ट करने वाले हैं, जिस Mutual fund में हम SIP करने वाले हैं, उसका नाम है SBI small cap. इस Mutual fund को हमने क्यों चुना ये हम आपको किसी दूसरे वीडियो में बताएंगे। अभी हम आपको यहाँ पर सिखाएंगे कि SIP कैसे किया जाए इस Mutual fund में। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसकी रिटर्न भी काफ़ी अच्छी है। इन्होंने एक मंथ में जो है सिक्स पॉइंट सिक्स वन दिया, तो एक मंथ का मैटर तो नहीं करता। यदि आप फाइव ईयर का एनुअली देखेंगे तो twenty five point one six percent annually इन्होंने रिटर्न दिया है। अच्छे Mutual fund है ये। तो सबसे पहले SIP करने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है स्टार्ट SIP पे। जैसे आप यहाँ स्टार्ट SIP पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपसे पूछा जाता है आप किस अमाउंट का SIP करना चाहते हैं। यहाँ पर आपके पास ऑलरेडी ऑप्शन है, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आप अपना मैनुअल कुछ भी यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे मैं जो पंद्रह सौ रुपया पर मंथ के हिसाब से इन्वेस्ट करना है। अब ये जो इन्वेस्टमेंट करनी है इसके लिए यहाँ पे मुझे डेट सेलेक्ट करनी है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देख पा रहे हैं नेक्स्ट SIP डेट दिखा रहा है तेरह जनवरी, ठीक है। तो आज है सात दिसंबर, तो मैं जो SIP का डेट सेलेक्ट करूँगा अगला सात जनवरी के लिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा। तो सात जनवरी का SIP का डेट हमने यहाँ पर क्लिक किया और हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। देखिए यदि आप छः दिन छः तारीख का सेलेक्ट करेंगे छः जनवरी का भी हो जाएगा, लेकिन यदि आप पाँच जनवरी का सेलेक्ट करेंगे दोस्तों तो देखिए ये पाँच फरवरी को चला जा रहा है। ये पाँच फरवरी को इसलिए चला जा रहा है क्योंकि आपको SIP जब आप करते हैं तो बीएसई के द्वारा उसको स्टेब्लिश करने में, उसको जो है प्रोसेसिंग करने में थर्टी डेज का टाइम लगता है। यदि अभी से आप तीस दिन जोड़ेंगे, आज सात दिसंबर है और सात दिसंबर से अगला तीस दिन आप जोड़ेंगे तो वो छः तारीख तक आएगा, छः जनवरी तक जाएगा। लेकिन उसके पहले यदि आप इसको प्रोसेस करना चाहते हैं तो आपको अगला मंथ जो जनवरी का है, जनवरी में नहीं हो पाएगा बल्कि वो फरवरी में होगा। इसलिए आपको कम से कम तीस दिन का टाइम देना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जब मैं पाँच तारीख सेलेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पाँच फरवरी का डेट यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर पा रहा है। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको पाँच फरवरी रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो इसलिए हम यहाँ पर छः जनवरी की रिफ्लेक्ट करते हैं। तो छः जनवरी को नहीं लेकर के मैं आठ जनवरी का यहाँ पर डेट डाल रहा हूँ SIP के लिए। तो आठ जनवरी का डेट हमने यहाँ पर डाला और यहाँ पर हम अपडेट पे क्लिक करेंगे।
ये हो गया हमारा एट ऑफ एवरी मंथ यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। अभी जो हम ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे वो हम सेलेक्ट करेंगे इंटरनेट बैंकिंग। इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू जो है हम यहाँ पे SIP अपना स्टार्ट करने वाले हैं। अब ये जो है मुझे इंटरनेट बैंकिंग की तरफ ले जाएगा और यहाँ पे हम जो है इसमें अपना पासवर्ड डालेंगे, जो अभी पासवर्ड हमें Grow app के थ्रू से मिलेगा, five six three nine three five, five six three nine three five. यहाँ पर हमने OTP डाला, OTP डाल से डालेंगे, ये पेमेंट की तरफ प्रोसेस करेगा। तो ये हमारा पेमेंट की तरफ प्रोसेस हो चुका है दोस्तों, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो अब यहाँ पर जो है मुझे पेमेंट करना है, पेमेंट जो हम कर रहे हैं वो इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू करना है। यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड डालना। अभी मैं यूज़र आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों हमने अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल दिया और यहाँ पर आप हम क्लिक करेंगे लॉगिन पे, ये लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे SIP का जो अमाउंट लिखा वो फिफ्टीन हंड्रेड है। यहाँ पे अकाउंट नंबर वगैरह सारा चीज़ मेंशन है। तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आगे बढ़ने के बाद जो है यहाँ पर हम जो डेबिट अकाउंट नंबर है वो दिया हुआ है। अब यहाँ पे हम कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फिर से अमाउंट दिखा रहा है। और अब यहाँ पे मुझे पासवर्ड डालना है, जो पासवर्ड मेरे पास आया होगा five seven zero five six zero, five seven zero five six zero, ये हमने डाला और यहाँ पे डाल करके हम करेंगे कंफर्म। जैसे कंफर्म हो रहा है यहाँ पर दिखा रहा है योर पेमेंट इज़ सक्सेसफुल. तो यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है दोस्तों। और अब यहाँ पर ये जो है हमें प्रोसेस करा रहा है अपने Grow app पे दोबारा। यहाँ पर कि लिखा है पेमेंट इज़ सक्सेसफुल और यहाँ पर लिखा है सेटअप ऑटो पे। तो देख लेते हैं यहाँ पर। अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एक मैंडेट है, जो मैंडेट को हमें फिल करना पड़ेगा। पेमेंट हो चुका है और एक मैंडेट को हमें फिल करना पड़ेगा। जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले जो मैंडेट हमें करना है वो हम इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, डेबिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं और आधार बेस्ड भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दोस्तों maximum amount of one lakh rupees लिया। इसका मतलब ये नहीं कि आपको एक लाख रुपया देना है। इसका मतलब ये होता है कि जब भी आप ऑटो पेमेंट सेट करते हैं तो मैक्सिमम जो आप पेमेंट सेट करेंगे वो एक लाख तक का होगा। मतलब कि एक लाख जब आपका अमाउंट धीरे धीरे करके डेबिट हो जाएगा, जैसे पंद्रह सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से डेबिट हो रहा है, तो धीरे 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 करके एक समय ऐसा आएगा जब एक लाख रुपये का लिमिट पहुँच जाएगा। जब एक लाख रुपये का लिमिट पहुँच जाएगा उसके ज़्यादा ऑटो डेबिट नहीं हो पाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सात दिसंबर का टाइम दिया हुआ है, तो इसको देख करके बिल्कुल भी नहीं डरना। यहाँ पर हम क्लिक कर रहे हैं इस पर और जो हम प्रोसेस करने वाले हैं वो इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू करने वाले हैं। अब यहाँ पर हम आते हैं सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो D I G O page पे, डी जी ओ पेज पे मुझे ये लेके जाएगा। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे कि एन पी सी आई के वेबसाइट से इन्होंने मुझे अब फिर से बैंक के साइट पे रिडायरेक्ट कर दिया। यहाँ पर फिर हम अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड जो भी है वो डालेंगे और डाल करके आगे प्रोसीड करेंगे ताकि हम लोग ऑटो पेमेंट को सेटअप कर सकें। यहाँ पर हम कर देते हैं लॉगिन। जैसे यहाँ पे लॉगिन करते हैं दोस्तों तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैक्सिमम अमाउंट जो है अभी भी वन लाख दिख रहा है, जो कि कटने वाला है नहीं, पंद्रह सौ रुपये पर मंथ ही कटने वाला है, तो डरने वाली बात नहीं है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो है फर्स्ट कलेक्शन जो डेट है वो आज जैसे मैंने पंद्रह सौ रुपये पे किया था वो लिखा हुआ है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो फाइनल कलेक्शंस का डेट होगा, यदि पंद्रह सौ के हिसाब से कटा तो दो हज़ार तिरपन इसका आ रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, I agree. यहाँ पे मैंडेट के लिए बोल रहा है। मैंडेट प्रोसेस वो होता है जिसमें कि आपको ऑटो डेबिट होता है, अपने आप आपके खाता से जो भी अमाउंट है, जो पंद्रह सौ का अमाउंट है वो आपका डिडक्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे एक्सेप्ट कर रहा हूँ, इसको मैंने यहाँ पे किया एक्सेप्ट। एक्सेप्ट होने के बाद अब ये हाई सिक्योरिटी पासवर्ड भेजेगा, मतलब कि मेरे पास एक ओटीपी आएगा, अब वो मैं डालूँगा। जो ओटीपी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं वो है three two nine eight eight zero, three two nine eight eight zero. अब यहाँ पे मैं इसको कंफर्म करूँगा। जैसे ही ये कंफर्म होगा तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ऑटो पे जो है सेटअप हो जाएंगे। तो कंफर्म पे मैंने क्लिक कर दिया, थोड़ा वेट करते हैं, थोड़ा टाइम ये लेगा और इसके बाद जो है ऑटोमेट कर देगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंडेट ऑथराइजेशन सक्सेसफुल, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मैंडेट ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो जाने के बाद अब ये क्या होगा, ऑटो पे होते रहेगा। कब ऑटो पे होगा दोस्तों, ये जो ऑटो पे होगा ये आपका ऑटो पे होगा आठ जनवरी को, जो डेट हमने सेट किया था। आज है सात दिसंबर और हमने जो डेट सेट किया था ऑटो पे का वो है आठ जनवरी को। अब यहाँ पर ये हो चुका है और ये मुझे एक यू में हमारे नंबर वगैरह जो भी चीज़ है ये दे दिया है। अब इसका जो है एक स्क्रीनशॉट चाहें तो आप ले सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है great two to seven working days के अंदर जो है ये बता रहा है कि सेट हो जाएगा, but as per the B S C ये एक महीने के अंदर में जो है ये सेटअप हो जाएगा और जो भी चीज़ें हैं डिडक्शंस वगैरह जो होने हैं वो एट जनवरी से ऑनवर्ड से स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था पूरा प्रोसेस SIP करने का और SIP me autopay सेट करने का। ठीक है, I hope video आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल पर बने तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा दोस्तों। वीडियो बनाने में थोड़ा मेहनत लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।